भगवान गणेश को देवताओं में सर्व प्रथम पूजा जाता है उनकी आराध्न से रिद्धी सिध्धी की प्राप्ती होती है साथ ही शुबलाब होता है इसी कड़ी में हम चर्चा करेंगे भगवान गणपती से जुड़ी कुछ दिलचस्प बाते इन बातों को ध्यान में रखकर अगर आप प्रभु की पूजा करेंगे तो शीग्रफल की प्राप्ती होगी शुरिगणेश को लाल और सिंदूरी रंग अत्यन्त प्रिय है भगवान का दूर्वा के प्रती विशेश लगाव है इश्वर की मूर्ती बैठी हुई अवस्था में आपने कई बार देखी होगी कारण गजानन को इस्थिर अवस्था अत्यन्त प्रिय है उन्हें लिखना पसंद है साथी पूर्व दिशा में गणपती की स्थापना लाबदायक है लाल रंग के फूल पूजास्थल पर रखने से भगवान गणेश का अशरवात प्राप्त होता है किसी भी शुबकार को पूरा करने से पूर्व गणपती को स्मरण करने मात्र से ही कार निर्विग्न पूरे होते हैं दक्षन दिशा की ओर गणपती को मुखकर नाप पसंद नहीं है इनका चिन स्वास्तिक है जिसे हिंदु धर्म ग्रंथों में शुबता का प्रतीत माना गया है शुद्ध घी से बना भोग लंबोदर को चड़ाने से गणपती की कृपादर्श्टीम बिलती है प्रभु को ग्रिहस्ता अश्रम के लिए आदर्श देवता का स्थान प्राप्त है मानेता है कि भगवान के स्वरू भी उनके भक्त भी उनके सभी कर्तव्यों कर निर्वहन कर अगर प्रभु भक्ती करते हैं तो गणपती उनसे अत्तिधिक प्रसंद होते हैं अनम्फ नूस्के रपोर्ट